बांसवाड़ा शहर के न्यू HOUSING BOARD क्षेत्र में एक महिला के कोरोना पॉजिटिव निकलने के बाद पूरे वार्ड एवं आसपास से क्षेत्र में कर्फ्यू लगा दिया गया है। आज हमने पुलिस के साथ इस क्षेत्र का दौरा किया। यहाँ पर हर गली, हर चौराहे, हर मोड़ पर कोई न कोई पुलिस जवान तैनात है। पुलिस जवानों का कहना था कि उन्हें आदेश दिया गया है कि यदि एक भी व्यक्ति घर से बाहर निकले तो तत्काल इसकी सूचना कंट्रोल रूम को दी जाए और उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया जाए। इधर प्रशासन की मौजूदगी में यहाँ पर पूरी कॉलोनी में दूध और सब्जी की आपूर्ति की गई। स्थानीय पार्षद सुरेश कलाल ने बताया कि हर घर का प्रशासन ने हमें डाटा उपलब्ध करवाया है कि किस घर में कितने व्यक्ति रहते हैं और उसी अनुसार उन्हें सब्जी और दूध की आपूर्ति कराई जा रही है। इसको लेकर नगर परिषद बांसवाड़ा के सभापति जैनेन्द्र तिवे ने भी बड़े कदम उठाते हुए तमाम व्यवस्थाएँ की हैं। शहर कोतवाल भैयालाल आजना ने बताया कि दूध और सब्जी की आपूर्ति करने वाले विक्रेताओं को निर्देश दिया गया है कि वह सब्जी और दूध दे तो दें, पर किसी भी घर से पैसा नहीं लें, इसका लेखा जोखा अपने पास रख लें। ऐसे में जब भी कोरोना संकट क्षेत्र से खत्म हो जाएगा उसके बाद ही उन्हें यह पैसे लेने हैं। यदि कोई ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करके पैसा देना चाहता है तो इस पर किसी भी तरह का कोई प्रतिबंध नहीं है। हालाँकि इन सब में सबसे बड़ी राहत की खबर यही है कि उस महिला के परिजन एवं उनके साथ में भेजे गए कई लोगों की सबकी रिपोर्ट नेगेटिव आई है। अभी तक बांसवाड़ा जिले में कुशलगढ़ के उनसठ मरीज और बांसवाड़ा शहर में एक मरीज मिलाकर कुल 60 कोरोना पॉजिटिव मरीज हैं। आप सभी से निवेदन है कि बिना जरूरत के घर के बाहर ना निकलें और स्वयं एवं अपने परिवार को खतरे में न डालें। साथ ही पुलिस प्रशासन और जिला प्रशासन को कोऑपरेट करें, तभी हम कोरोना महामारी से जीत पाएँगे। हम परमपिता परमेश्वर से यही प्रार्थना करते हैं कि कुशलगढ़ और बांसवाड़ा के समस्त मरीज जल्द से जल्द स्वस्थ हों। Ravi Rathore, Goldie Gofan TV, BANSWARA. दर्शकों, हमें आपसे उम्मीद है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा हौसला बढ़ाएँगे और हम आप तक पहुंचाएँगे खबरों से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट।
देखिए, अब आपको ध्यान ही है, परसों से जो वार्ड नंबर पाँच है housing board, new housing board का, इसमें कलेक्टर साहब के आदेश से कर्फ्यू की लागू किया गया है। इसमें किसी आम लोगों की आवाजाही बिल्कुल बंद है। हम लगातार गश्त कर रहे हैं, जगह जगह नाके लगाकर आवाजाही बिल्कुल बंद है। फिक्स पिकेट लगाए गए हैं। किसी भी सूरत में किसी बाहरी व्यक्ति को न तो आने दिया जा रहा है, न यहाँ से लोगों को जाने दिया जाएगा। यह प्रतिबंध सरकारी कर्मचारियों को भी लागू है। यहाँ का निवासी कोई सरकारी कर्मचारी भी बिना कर्फ्यू पास के जा नहीं पाएगा।